नमस्कार दोज्तों, मेरा नाम आशिक राज है, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल टेकनिकल आशिक में, इस चैनल पे मैं स्कुल पिल सकुल से लिटेड ज्यादा वीडियो में डालता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप भी अगर स्कुल पिल सकुल की परहाई कर रहा हैं तो मेरे चैनल पर वीडियो जो डाला हुआ है और जो मैं डालता हूं उसको आप देखे बहुत वेलफुल हुआ आपके लिए ठीक है और मैं स्पेशल आज आपके लिए यह लाया हूं कि अगर आप स्कूल करते हुए साथ मैं करते हुए अगर आप भी औरेकल डेवलपर या अब नुट्स और वीडियो बनाकर ढ़ने वाला हुँ इसको बारे में कुछ नहीं मालूम है और इसका से इक सकता है तो उसके लिए हम लोग को क्या चाहिए सबसे पहले हम यह जानने की औरेकल प्योग्येश्क्रक्र डव्लपर बनेंगे कैसे क्या का ज़रूरत परेगी हम तो सबसे पहले आपको यह होना चाहिए कि सबसे पहले आप के पास एक सिस्टम होने चाहिए एक लैप्टॉप होने चाहिए मिनिमूम 4GB 4GB RAM के साथ और hardx कम से कम 50GB होनी चाहिए ठीक है यह फर्स्ट रिक्वार्मेंट है सिकन्ड रिक्वार्मेंट है कि आपको और एकल डेटाबेस इंस्टॉल होने चाहिए आपकी सिस्टम में ठीक है और एकल डेटाबेस इंस्टॉल होने चाहिए उसके बाद आपको PLSQL और SQL की नौलेज होनी चाहिए जिसके लिए मैं SQL और PLSQL का ट्यूटोर्य में डाल रहा हूं आपको वहां से हिल्प हो जाएगी ठीक है तो आप SQL और PLSQL वहां से पढ़ लेंगे और ओर एकल formS and reports की भी जानकारी होनी चाहिए है कि oracle forms के क्या component है oracle reports के क्या component है ठीक है D2 को oracle forms and reports के क्या component है उसके बारे में भी हमको जानकारी होनी जरूरी है उसके बाद आपको एक tools रहना जरूरी है जैसे कि tools को होई जाएगा जब आप oracle database install करेंगे तो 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 इनस्टोल होने चाहिए तो यह जो इंस्टोल्रेशन के पार्ट है तो मैं उसका अलग से वीडियो बनाऊंगा इसी में डालूँगा तो कैसे इंस्टॉल करते हैं और एकल 10G ओर एकल database और उसमें user कैसे करते हैं table space कैसे create करते हैं उसको user को grant कैसे कैसे देते हैं तो dub डाल सकते हैं कैसे डाल सकते हैं उसके बाद और वाद और फ़ार्मस बढ़ेंगे कैसे इंस्टॉल करेंगे उसके कहा कहा कई कैसे सेटिंग होगा वो सम्य आपको बताऊंगा आपको कोई कोई दिख्कत नहीं कभी आप इंस्टाल करेंगे औरकल्स वाम्स और डिपोर्स तो आपको कोई दिख्कत नहीं कोगी अगर आप मेरे साथ दूर्ड हैंगे तो ठीक है तोर एकर फॉर्मस और इस्टाल होने यूज होगा वो सब की जानकारी हमको हम लोगों को जानकारी होने जोड़ी है तो हम लोग special Oracle Forms और Oracle Reports के अलग-अलग tutorial करेंगे ठीक है तो Oracle Forms वाले प्रेलिस्ट में डालेंगे और Oracle Reports वाले ट्रेलिस्ट में डालूँगा वीडियो वह आप आप वहां से देख सकते हैं वीडियो तो इसलिए मैं आप यहां पर आज लाइब आया हूं कि मैं आपको बता सकूँ कि अगर आप भी एक और डेवलपर हूं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आप मेरे साथ बने रहेंगे ठीक है तो आने वाले वीडियो जो है और आपको ब्राइब और angry आपको कि अवाले उसकों सबस्क्राइब करें हमारे साथ बने रहें हम यापना पयार दे हमें अपना प्यार दे, प्यार दे, सपोर्ट करके, लाइक करके, वीडियो को शेर करके, अपने दोस्तों को बता है, जो भी दोस्त, अगर सीखना चाह रहा है, और एकल फॉर्मसन रिपोर्स, वो भी फिरी में है, यहाँ पर कोई चार्ज नहीं होता है, यूटूब में आप जानते हैं, यहाँ पर कोई चार्ज नहीं लगता है, आपको उसके बाद फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे, और एकल फॉर्मसन रिपोर्स डेवलपर के स्रीज को, ठीक है, तो हमारा से बने रही है, थैंक्यू वेरी मच, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए, और दोस्तों क आप हमें बताएंगे, आप अपना प्यार देंगे, ठीक है, थैंक्यू वेरी मच, पर वाजिंग दिस वीडियो,